पिछले चैप्टर में geography के हमने क्या पढ़ा? पिछले चैप्टर में दोस्तों हमने geography की ये पढ़ा ट्रांस हिमालय और वृहद हिमालय के बारे में। ट्रांस हिमालय की तीन, तीन श्रेणियां थी, कौन कौन सी? ट्रांस हिमालय की तीन श्रेणियां कौन कौन सी हैं? कराकोरम, लद्दाख और झांस्कर। ये तीन श्रेणियां थी। उसमें कुछ टॉपिक, कुछ चीज़ें छूट गई थी, तो उन चीज़ों को हम इसमें कवर कर लेते हैं। ये खत्म हो जाएगा, फिर उसमें स्टार्ट करते हैं हम अगली चीज़ें। देखिए क्या छूटा उसमें। ये तीन श्रेणियां हो गई, कौन कौन सी हैं? कराकोरम, लद्दाख और झांस्कर, जो ग्रीन कलर से मार्क हैं, वन, टू और थ्री। ये है ट्रांस हिमालय का पार्ट। तो ट्रांस हिमालय और ये रेड कलर से जो मार्क है वो है वृहद हिमालय। ट्रांस हिमालय और वृहद हिमालय एक दूसरे से अलग होते हैं। कैसे अलग हो रहे हैं? यहाँ पे देखिए जगह खाली है बीच में, ये जो ब्लू कलर से मैंने मार्क किया वो जगह खाली है। तो ट्रांस हिमालय और वृहद हिमालय एक दूसरे से अलग होते हैं सचर जोन द्वारा। नोट कर लीजिएगा, ये चीज पूछा जाता है कि ट्रांस हिमालय और वृहद हिमालय एक दूसरे से कैसे अलग होते हैं, तो उसे बोला जाता है सचर जोन। ट्रांस हिमालय और बृहद हिमालय एक दूसरे से सचर जोन द्वारा अलग होते हैं। ये सचर जोन है जो बीच का खाली पार्ट पड़ा हुआ है, बीच का खाली भाग है, वो सचर जोन द्वारा ट्रांस हिमालय और बृहद हिमालय को अलग करता है। और क्या छूटा हुआ था? विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? हम सब जानते हैं विश्व की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, वही है। माउंट एवरेस्ट को कई नामों से जाना जाता है। माउंट एवरेस्ट जो है हमारा, उसको तिब्बत भाषा में, तिब्बत भाषा में बोला जाता है चोमा लुंगमा। तिब्बत भाषा में क्या बोला जाता है? चोमा लुंगमा। लिख देता हूं, चोमो लुंगमा। तिब्बत भाषा में चोमोलुंगमा बोला जाता है। और किस भाषा में, किस नाम से जाना जाता है? पर्वतों की रानी भी बोला जाता है इसे। और एक नाम और है सागर माथा। सागर माथा, इन नामों से जाना जाता है। चोमालुंगमा, पर्वतों की रानी और सागर माथा, ये माउंट एवरेस्ट को इन तीन नामों से जाना जाता है। ठीक है, क्लियर हुआ। और ये जो बृहद हिमालय हमारा मोड़ लेता है, आसाम में नामचा बरवा पर्वत से एक शार्प टर्न लेता है, जो यू टर्न लेता है, वहां पे ईस्टर्न साइड में हमारे कौन कौन से स्टेट पड़ते हैं? पहला तो अरुणाचल प्रदेश पड़ता है एक्सट्रीम ईस्टर्न में, सबसे लास्ट में। स्टेट के बारे में तो हम सब जान ही चुके हैं मैप में। पहला पड़ता है अरुणाचल प्रदेश, पहला पड़ता है अरुणाचल प्रदेश, दूसरा नागालैंड, तीसरा मणिपुर और चौथा मिजोरम। तो हिमाचल, इन सब एरिए में हिमालय को अलग अलग नामों से जाना जाता है। किन किन नामों से जाना जाता है? अरुणाचल प्रदेश में इसे जाना जाता है पटकोई बूम। किस नाम से जाना जाता है? पटकोई बूम। अरुणाचल प्रदेश में इसे नोट कर लेंगे। ये तो याद कर लेते हैं हम कि अरुणाचल प्रदेश में पटकोई बूम नाम से जाना जाता है, नागा नाम से, नागालैंड में नागा नाम से जाना जाता है, और मणिपुर में, मणिपुर में लैमाटोल नाम से जाना जाता है, और लास्ट में मिजोरम में किस नाम से जाना जाता है? मिजो पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। ये हल, ये हिमालय को अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग नामों से पुकारा जाता है। पूछ लेता है क्वेश्चन कैसे अराइज होगा, अरुणाचल प्रदेश में हिमालय को किस नाम से जाना जाता है? तो पटकाई बूम। नागालैंड में नागा, नागा पहाड़ी के नाम से। मणिपुर में हिमालय को किस नाम से जाना जाता है? लैमाटोल। या ये पूछ लेगा कि क्रम से बताइए कि उत्तर से दक्षिण या पूर्व से पश्चिम हिमालय जो सेवन सिस्टर्स वाले इलाके हैं उनमें किन किन स्टेट्स में पड़ता है और किन किन नामों से जाना जाता है, सीरियली क्रमबद्ध कीजिए। यूपीएससी में एक एक क्वेश्चन को कैसे करता है कि चार चार ऑप्शन देके उसमें बोल देता है उत्तर से दक्षिण सही क्रम में बताइए, पूर्व से पश्चिम सही क्रम में बताइए। तो ये इनका सही क्रम है, हम ध्यान रखेंगे ये इनका सही क्रम है। पटकोई बूम, नागा, लेमाटोल और मिजो पहाड़ी, इन नामों से जाना जाता है। ये पिछले चैप्टर में कुछ छूट चुका था जिसको हमने अभी अध्ययन कर लिया। और हमने अभी तक क्या क्या अध्ययन, अध्ययन किया? पहाड़ों की उत्पत्ति कैसे होती है, ज्वालामुखी कैसे बनते हैं, भूकंप कैसे आता है, और हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई। हिमालय अलग अलग काल में उत्पत्ति हुई तो ट्रांस हिमालय, बृहद हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक श्रेणियां बनी। ये हम बृहद ट्रांस और बृहद हिमालय के बारे में स्टडी कर रहे हैं। ट्रांस और बृहद हिमालय हमारा कंप्लीट होता है। अब हम इंटर करेंगे लघु हिमालय में। लघु हिमालय काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है। लघु हिमालय हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है कि लघु हिमालय में जितने भी पर्यटक स्थल हैं, जितने भी पर्यटन स्थल हैं, वो सारे हमारे लघु हिमालय में पड़ते हैं। जितने भी पर्यटक स्थल हैं, और क्यों? क्योंकि जैसे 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 हिमालय की हाइट बढ़ती जाती है, भाई उन हिमालय में बर्फ पड़ती जाती है, तो बर्फ, बृहद हिमालय की बर्फ गर्मियों में भी नहीं पिघलती है, लेकिन लघु हिमालय जो है वो छोटा है, लघु हिमालय की हाइट थोड़ी छोटी है, तो ठंडियों में तो बर्फ पड़ती है लेकिन गर्मियों में वही बर्फ पिघल जाती है। तो उसमें काफ़ी इंटरेस्टिंग कुछ मैदान बन जाते हैं जहाँ पे हम पर्यटन करना ज़्यादा अच्छा समझते हैं, ज़्यादा हमें लुभावने होते हैं वो। देखते हैं बृहद हिमालय के जस्ट नीचे यानी कि दक्षिण में, बृहद हिमालय के दक्षिण में नोट करते जाइएगा, नोट्स बना के, खुद का नोट्स, पीडीएफ तो मैं भी प्रोवाइड कर सकता हूँ, लेकिन खुद का नोट्स बना के पढ़ना दोस्तों सबसे ज़्यादा कारगर होता है। आप उसे जब भी देखेंगे अपने हैंड से, अपने हैंड से मैप बनाइए, हैंड रिटन मैप बनाइए, मैप बना के ये चीज़ें जैसे मैंने मार्क की हुई है वो कर लीजिए। इससे ये फ़ायदा होता है कि जब भी आप खोलेंगे, जब भी आप उनको रिवाइज़ करेंगे तो रिवाइज़ करने में अपना हैंड रिटन जो नोट्स होता है वो काफ़ी काफ़ी हेल्पफुल होता है। पी पीडीएफ पढ़ के हम दिमाग में स्टोर कर लेते हैं, बार बार उसको रिवाइज करते हैं, बट उतना उतना याद नहीं हो पाता जितना हम खुद का हैंड रिटन नोट्स बना के लिखते हैं। तो उसमें ये लिख लीजिएगा, उत्तर के बृहद के हिमालय के दक्षिण में लघु हिमालय की पांच श्रेणियां पाई जाती हैं। लघु हिमालय आप देखिए ग्रीन कलर का जो मैंने मार्क किया हुआ है, one two three four five, पांच श्रेणियां जो है बृहद हिमालय की पाई जाती हैं, लघु हिमालय की पाई जाती हैं बृहद हिमालय के दक्षिण में। ठीक है दोस्तों, और, और क्या है, ये पांच श्रेणियां कौन कौन सी हैं देख लेते हैं। ये पांच श्रेणियां हैं, पीर पंजाल लघु हिमालय की श्रेणियां हैं, पीर पंजाल, धौलाधार, मसूरी, महाभारत और नागटिब्बा। पीर पंजाल, पीर पंजाल, धौलाधार, मसूरी, नाग, महाभारत और नागटिब्बा। देखिए इसमें ये जो पहला है ये है पीर पंजाल, दूसरा धौलाधार, तीसरा मसूरी। आप लोकेशन भी देखते जाइएगा मैप में, हम मैप से अब तक रूबरू हो चुके हैं कि कौन सी चीज़ कहाँ पड़ती है, कौन सी चीज़ कहाँ आती है, हम ये रूबरू हो चुके हैं। अगर हम देखना चाहें तो हमें ये पता चल जाएगा कि ये पीर पंजाल किस किस जगह पे है। अगर हम अंदाज़ा लगाना चाहें तो क्या अंदाज़ा लगाएंगे, पीर पंजाल कहाँ पे है? पीर पंजाल जे एंड के में है। धौलाधार, पीर पंजाल ये धौलाधार, धौलाधार कहाँ है? हिमाचल में। मसूरी, मसूरी कहाँ है? मसूरी है हमारा उत्तराखंड में। ये क्लियर हो रहा है। ये नेपाल वाला इराक, नेपाल वाला एरिया स्टार्ट हो गया, तो नेपाल में महाभारत, महाभारत और नागटिब्बा, ये लघु हिमालय की पांच श्रेणियां हैं, पीर पंजाल, धौलाधार, मसूरी श्रेणी, महाभारत और नागटिब्बा। ये जो है पांच श्रेणियों में डिवाइडेड है। और आगे जैसे जैसे हम पूर्व की साइड में बढ़ते हैं, मैंने जैसा कि पहले पिछले वीडियोस में बताया कि हिमालय पूर्व में सकरा होता जाता है, पूर्व में सकरा होता जाता है। तो आप इस ईस्टर्न साइड में देखिए, पूर्व में ग्रीन कलर का लघु हिमालय है, रेड कलर का बृहद हिमालय। बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच की जगह गैप बीच का कम होता जा रहा है डे बाई डे।
देखिए जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं, ये ग्रीन कलर की जो लाइन आपको दिख रही है वो डे बाई डे कम होती जा रही है, कम होती जा रही है। ये शो कर रही है कि आगे जाके लघु हिमालय ने अपना अस्तित्व खो दिया, लघु हिमालय अपना अस्तित्व खो चुका है, बृहद हिमालय में जाके मर्ज हो चुका है। और शिवालिक श्रेणियां जो ब्लू कलर की है सबसे दक्षिण में, ये शिवालिक श्रेणी है। शिवालिक श्रेणी आगे जाती हुई आगे जाती हुई जब अरुणाचल प्रदेश में इंटर करती है तो कई भागों में ब्रेक हो गई है, कई भागों में टूट जाती है, लेकिन उस अपना अस्तित्व रखती है। पश्चिम में हिमालय बहुत, हिमालय का फैलाए, फैलाव, हिमालय की चौड़ाई ज़्यादा है और पूर्व की साइड में हिमालय की चौड़ाई कम है, हिमालय सकरा होता होता जाता है। तो कौन कौन सी श्रेणियां लघु हिमालय की? हिमालय की पीर पंजाल, पीर पंजाल कहाँ पे है? जे एंड के में, जम्मू कश्मीर में। धौलाधार हिमाचल में, मसूरी उत्तराखंड में, उत्तराखंड को यूके लिख देते हैं, मसूरी उत्तराखंड में है। और महाभारत और नागटिब्बा, महाभारत नागटिब्बा, महाभारत और नागटिब्बा ये दोनों कहाँ हैं? नेपाल में। महाभारत और नागटिब्बा नेपाल में है। पूछा जाता है नेपाल में लघु हिमालय की कौन सी श्रेणी है, तो न महाभारत और नागटिब्बा। ये सारे क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। अभी लास्ट में ये भी बताऊंगा कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बीच बीच में भी बताता जा रहा हूं, तो इन्हें ध्यान रखेंगे। पीर पंजाल, धौरा, पीर पंजाल कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में। धौलाधार कहाँ पे है? हिमाचल में। पीर पंजाल में, हाँ पीर पंजाल में जो पीर पंजाल हमारी श्रेणी है, पीर पंजाल श्रेणी कौन सी है, थोड़ा क्लियर करके देख लेते हैं। पीर पंजाल श्रेणी यहाँ पे है। पीर पंजाल में, पीर पंजाल श्रेणी में एक दर्रा पाया जाता है। ये पीर पंजाल श्रेणी हुई। पीर पंजाल श्रेणी में एक दर्रा पाया जाता है जिसे बनिहाल दर्रा बोलते बोलते हैं। बनिहाल दर्रा जम्मू कश्मीर में ही है। बनिहाल दर्रा, बनिहाल दर्रे से जवाहर सुरंग बनिहाल दर्रे में ही है, जवाहर सुरंग है। और यहाँ जम्मू है, जम्मू से बनिहाल दर्रे तक जो सड़क जाती है, जम्मू से कश्मीर तक जो सड़क जाती है वो बनिहाल दर्रे से होकर जाती है। दर्रे के बारे में अगला चैप्टर आएगा हमारा, लेकिन जान लेते हैं पीर पंजाल श्रेणी में कौन सा दर्रा है। बनिहाल दर्रा। पूछता है कि बनिहाल दर्रा किस श्रेणी में है, तो बनिहाल दर्रा पीर पंजाल, पीर पंजाल श्रेणी में बनिहाल दर्रा है। और श्री जम्मू से जम्मू से कश्मीर या श्रीनगर तक जाने वाली सड़क बनिहाल दर्रे से होकर जाती है और बनिहाल दर्रे में ही है जवाहर सुरंग। कुछ चीजें नोट कर लेंगे, बनिहाल दर्रा और जवाहर सुरंग।
बनिहाल दर्रा और जवाहर सुरंग, हाँ, जवाहर सुरंग। क्लियर है दोस्तों? तो ये पीर पंजाल श्रेणी में अवेलेबल है, पीर पंजाल श्रेणी में उपस्थित है। ठीक है, अब हम जान लेते हैं कि नेपाल में लघु हिमालय की दो श्रेणियां कौन-कौन सी हैं, महाभारत और नागटिब्बा। अब हमारा मैदान जो बृहद हिमालय और लघु हिमालय है वो कुछ ऐसा बना हुआ है। देखिए बृहद हिमालय की ऊंचाई ज़्यादा है, फिर बीच में समतल सपाट मैदान, फिर लघु हिमालय, फिर समतल सपाट मैदान, शिवालिक श्रेणी, इस टाइप से कुछ बना हुआ है। तो बृहद हिमालय और लघु हिमालय, बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच वाला जो एरिया है, बीच में समतल शीतोष्ण, शीतल शीतोष्ण घास के मैदान पाए जाते हैं, है ना। लघु हिम-, बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच में शीतोष्ण घास के मैदान पाए जाते हैं। और जैसे ये मैंने बताया लघु हिमालय की ऊंचाई छोटी होती है, हाइट थोड़ी कम है बृहद हिमालय की अपेक्षा, तो गर्मियों में इन, इसकी बर्फ पिघल जाती है। जो गर्मियों में बर्फ पिघल जाती है तो पिघल के भाई बर्फ पिघल गई इस एरिए की, जब बर्फ पिघल गई तो क्या बचा, बर्फ पिघल गई तो उसमें घास के मैदान उगाते हैं, उसमें घास के मैदान उगाते हैं। इन घास के मैदानों को जम्मू कश्मीर और उत्तराखंड में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। तो जे एंड के में क्या किस नाम से जानते हैं? जे एंड के में, जे एंड के में इन घास के मैदानों को जो पहाड़ी ढालों पे उगते हैं उन्हें कहा जाता है मर्ग के नाम से जानते हैं, मर्ग। उन्हें बोलते हैं गुलमर्ग और सोनमर्ग। क्या बोलते हैं? कई नामों से जाना जाता है। जे एंड के में मर्ग, तो कौन कौन से हैं? गुलमर्ग और सोनमर्ग। जे एंड के में गुलमर्ग और सोनमर्ग के नाम से जाना जाता है। और यहीं उत्तराखंड में भी, उत्तराखंड में भी तो लघु हिमालय का पोर्शन पड़ता है। लघु हिमालय का कुछ पार्ट जो उत्तराखंड में पड़ता है उसको किस नाम से जाना जाता है? उसको जाना जाता है घा-, शीतोष्ण घास के मैदानों को बुग्याल और पयाल, बुग्याल और पयाल के नाम से जाना जाता है। ये दो नाम दो बार पढ़ेंगे याद हो जाएगा। उत्तराखंड में बुग्याल और पयाल के नाम से घास के मैदानों को जाना जाता है और जे एंड के में गुलमर्ग और सोनमर्ग के नाम से। ये मग्न ढाल पे, जो ढाल पे लघु हिमालय की ढाल पे जहाँ पे बर्फ पिघल जाती है और अक्सर पिघली हुई रहती है, धूप निकलती है पिघल जाती है, ठंडियों में पड़ जाती है, धूप निकलती है पिघल जाती है, तो वहाँ पे जो घास के मैदान निकल उगते हैं उन्हें गुलमर्ग सोनमर्ग जे एंड के में, बुग्याल पयाल उत्तराखंड में। बार बार रिपीट इसलिए कर रहा हूँ कि आपके दिमाग में बार बार मेरी आवाज़ गूंजेगी, वो चीज़ याद हो जाती है, तो याद कर लेना है इसे। प्रश्न ऐसे पूछ लेगा कि शीतोष्ण घास के मैदानों को क्या कहते हैं जे एंड के में, उत्तराखंड में क्या कहते हैं, या मर्ग क्या होता है। तो मर्ग शीतोष्ण घास के मैदान है, इनको घास के मैदानों को मर्ग कहा जा-, जाता है। मर्ग कहाँ कहा जाता है? जे एंड के में, ठीक है। और बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच में जो समतल सपाट मैदान पड़ते हैं, ये वाला एरिया जो समतल सपा-, सपाट मैदान है, समतल सपाट मैदान में कई घाटियां बन जाती हैं। अगर हम पश्चिम से पूर्व इस टाइप से देखें कुछ, तो भाई साइड व्यू अगर हम हिमालय का देखें तो कुछ ऐसा दिखेगा। ये बृहद हिमालय है, ये बृहद हिमालय है और ये लघु हिमालय है। तो बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच में जो समतल सपाट मैदान दिखता है, ये समतल सपाट मैदान, इनमें घाटी टाइप की बन गई है। तो इन जो घाटियां बन गई हैं, इन घाटियों को कई नामों से जाना जाता है, अलग-अलग जगहों में कई नामों से जाना जाता है। तो इनके बारे में देख लेते हैं। देखिए इस मैप में देखते हैं, जो ब्लैक कलर का मार्क है वो घाटियों को दर्शाएगा। ये जो ब्लैक कलर का है मार्क, पहला है कश्मीर घाटी। कश्मीर घाटी बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच में जे, जे एंड के में कश्मीर घाटी है। कहाँ पे है? जे एंड के में। जे एंड के में है। जे एंड के में कश्मीर घाटी में कई घूमने वाले स्थल हैं। पूछा जाता है कि जे एंड के में इसमें कौन-कौन से आते हैं घूमने वाले स्थल। अब देखिए श्रीनगर, शिमला, डलहौजी, ये चीजें, sorry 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 Shimla Dalhousie नहीं, सो सॉरी, ये श्री कश्मीर घाटी है ना। कश्मीर घाटी में कौन-कौन सी चीजें आती हैं? कश्मीर घाटी में श्रीनगर, डल झील, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी, डल झील और वुलर झील। पूछा जाता है कश्मीर घाटी में कौन-कौन से पर्यटक स्थल होते हैं। कश्मीर घाटी में डल झील, वुलर झील, श्रीनगर, ये सब आते हैं। हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में कुल्लू कांगड़ा घाटी, कुल्लू कांगड़ा घाटी। तो पर्यटन स्थल है, जितने भी पर्यटन स्थल है लघु हिमालय, लघु हिमालय और बृहद हिमालय के बीच में जो कुल्लू घाटियां बनती है तो उनको जे एंड के में कश्मीर घाटी, हिमाचल में कुल्लू कांगड़ा घाटी, नेपाल में काठमांडू घाटी, काठमांडू घाटी नेपाल में, और चुंबी घाटी, चुंबी घाटी कहाँ कहा जाता है? सिक्किम में। ध्यान रखेंगे, सकरा, सकरा मैदान है, चुंबी घाटी सकरा है बट लघु हिमालय और बृहद हिमालय के बीच में पड़ता है।
ये है चुम्बी घाटी सिक्किम में। मैप में भी मैंने सिक्किम में ही बनाया है, थोड़ा उसे ध्यान देंगे तो क्लियर हो जाएगा, सिक्किम में। ठीक है, कुल्लू कांगड़ा घाटी, कुल्लू कांगड़ा घाटी जो है उस घाटी में कौन कौन से क्षेत्र आते हैं जहां हम घूमने जाते हैं? कुल्लू कांगड़ा घाटी में आता है मनाली, कुल्लू मनाली जाते हैं ना, मनाली, शिमला, शिमला भी तो जाते हैं, शिमला पूछता है पर्यटन स्थल शिमला कहाँ है, तो कुल्लू कांगड़ा घाटी में हिमाचल प्रदेश में है। डलहौजी, भाई डलहौजी, डलहौजी कहाँ है? तो डलहौजी है हमारा कुल्लू कांगड़ा घाटी में हिमाचल प्रदेश में। ये चीज़ें हैं याद करने लायक, इन्हें ध्यान रखेंगे, ये सब चीज़ें पूछी जाती हैं। काठमांडू घाटी, काठमांडू घाटी नेपाल में है और उत्तराखंड में, उत्तराखंड में बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच में क्या पड़ता है? कुल्लू कांगड़ा घाटी हिमाचल प्रदेश में, बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच में, बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच में उत्तराखंड में जो समतल सपाट मैदान या घाटी पड़ती है उसमें कौन कौन सी जगह पाई जाती हैं? उसमें भी जगह पाई जाती हैं भाई, कौन कौन सी? जैसे आप ले लीजिए मसूरी, मसूरी, नैनीताल, ये सब पर्यटन स्थल। पिंडसर, पिंडसर थोड़ा ऊपर लिख देते हैं, पिंडसर, पिंडसर बोलते हैं, पिंड सर। मसूरी और नैनीताल का नाम तो सुना होता है, वो रहता है मसूरी, रानीखेत, मसूरी, नैनीताल, लेकिन पिंडसर का नाम भूल जाता है लोगों के दिमाग से। तो पिंडसर जो है ये भी पर्यटन स्थल है और पिंडसर पर्यटन स्थल बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच में उत्तराखंड में पाया जाता है, जो समतल सपाट मैदान है वहां पे। ठीक है, काठमांडू घाटी हो गया, नेपाल में है। और सबसे सकरा जो सिक्किम, सिक्किम में बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच में चुंबी घाटी पाई जाती है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि चुंबी घाटी कहाँ पाई जाती है, तो सिक्किम में बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच में पाई जाती है। चुंबी घाटी कहाँ पाई जाती है? सिक्किम में बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच में पाई जाती है। ठीक है, पूर्वी घाटियां, पूर्वी हिमालय में घाटियां नहीं हो पा रही हैं, क्यों? क्योंकि पूर्वी घाट, पूर्वी जितना हम ईस्टर्न में चले जाते हैं उतना बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच का गैप कम होता जा रहा है। ये देखिए, ये बृहद हिमालय हो गया जो अभी मैं नीले से ड्रॉ कर रहा हूँ, और ग्रीन ये लघु हिमालय हो गया। तो रेड और ग्रीन यहाँ पे आके मिल जा रहे हैं, तो यहाँ के बीच का समतल सपाट मैदान का एरिया खत्म हो जा रहा है, क्योंकि लघु हिमालय अपना अस्तित्व खो दिया है, बृहद हिमालय में मर्ज हो गया है। ठीक है दोस्तों, ये था हमारा बृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच में पाए जाने वाले कुछ समतल सपाट मैदान, जिन्हें जहां घाटियां बन गई है, कई घाटियां बन गई हैं। रिपीट कर देता हूं, जब, जब कश्मीर घाटी में डल झील, बुलर झील श्रीनगर, हिमाचल प्रदेश में शिमला, डलहौजी, मनाली, और उत्तराखंड में कौन से पर्यटन स्थल बन गए हैं समतल सपाट मैदान की वजह से घाटियां जो बनी हैं, पिंडसर, ध्यान रखेंगे पिंडसर, रानीखेत, नैनीताल, मसूरी। ठीक है, अब देखिए लघु हिमालय खत्म। लघु हिमालय के दक्षिण में, लघु हिमालय के जस्ट नीचे जब आएंगे तो पड़ता है शिवालिक श्रेणी। शिवालिक श्रेणी सबसे दक्षिण में है, शिवालिक श्रेणी सबसे दक्षिण में है। तो शिवालिक श्रेणी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। शिवालिक श्रेणी को बाह्य हिमालय बोलते हैं, शिवालिक श्रेणी को बाह्य हिमालय भी कहते हैं। अब भाई बाह्य हिमालय क्यों कहते हैं, मान लीजिए बाह्य हिमालय क्यों कहते हैं। ये एक सर्किल, सर्किल ड्रॉ कीजिए, ये सर्किल का सेंटर है, एक ड्रॉ करेंगे भाई हिमालय हमारा अर्धचंद्राकार या धनुषाकार कह दीजिए, इस पोर्शन में हिमालय की तीन श्रृंखला बनी हुई है। अगर सेंटर मान के एक वृत्त खींचे तो ये हुआ आंतरिक वृत्त, ये हुआ मध्यवृत्त और ये हुआ बाह्य वृत्त हुआ। तो भाई ये सबसे दक्षिण में शिवालिक श्रेणी है, तो शिवालिक श्रेणी को बाह्य हिमालय बोला गया। क्या बोला गया? बाह्य हिमालय, क्योंकि भाई बाहरी वृत्त है, इस टाइप से समझिए। अंदर वाले वृत्त को आंतरिक हिमालय, आंतरिक हिमालय, आंतरिक हिमालय किसे बोला गया? आंतरिक हिमालय बोलते हैं भाई अपना बृहद हिमालय को, बृहद हिमालय को आंतरिक हिमालय बोलते हैं और बाह्य हिमालय को शिवालिक श्रेणी बोलते हैं। और मध्य हिमालय कौन है? मध्य में जो वृत्त बन रहा है मध्य हिमालय को लघु हिमालय, लघु हिमालय या मध्य हिमालय बोलते हैं। क्लियर हुआ ये? कुछ नहीं, एक सेंटर मानिए, सेंटर से एक हा-, हाफ सर्किल, अर्धवृत्त, अर्धवृत्त टाइप का, अर्धचंद्राकार वृत्त टाइप का ड्रॉ करें तो जो इनर है आंतरिक वृत्त वो बृहद हिमालय, बीच में लघु हिमालय और बाहर बाह्य हिमालय। तो शिवालिक श्रेणी को बाह्य हिमालय बोला गया। अब शिवालिक श्रेणी जो है वो बाह्य हिमालय को अगर मैं ड्रॉ करूं, ग्रीन कलर से ड्रॉ करता हूं, यहां से बाह्य हिमालय गया, मैप में ध्यान से समझिएगा, यहां से बाह्य हिमालय गया निकला और इस टाइप से पहुंचते हुए जब ये ईस्टर्न में पहुंचा, वह जो शिवालिक श्रेणी है, शिवालिक श्रेणी नॉट बाह्य हिमालय, शिवालिक श्रेणी सबसे नीचे है, उसकी ऊंचाई सबसे कम, कम है। ल-, देखो, सबसे ऊंचा बृहद हिमालय, उससे कम लघु हिमालय, सबसे कम ऊंचाई वाला शिवालिक श्रेणी। शिवालिक श्रेणी जो है, शिवालिक श्रेणी इसका विस्तार भी पश्चिम से पूर्व की ओर है और अरुणाचल प्रदेश में पहुंचने के बाद कई भाग में टूट जाती है, कई भाग में डिवाइड हो जाती है। तो इसको अरुणाचल प्रदेश में जनजातियों के नाम पे इसका नाम रख दिया गया है। अगर हम ईस्टर्न वा-, म-, साइड वाला मैप देखें शिवालिक श्रेणी में, थोड़ा समझते हैं इसे कि मैप देखिए इस हिसाब से, ईस्टर्न साइड का मैप है। ये मैप आप देख रहे हैं, ये अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश है, ये यहाँ पे गुवाहाटी, आसाम, अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश को थोड़ा जूम करते हैं, अरुणाचल प्रदेश को थोड़ा, अरुणाचल प्रदेश को थोड़ा जूम करते हैं तो कुछ इस हिसाब से होता है कि जो ब्लू कलर से लाइन मैंने ड्रॉ कर रखी है, तो ब्लू कलर से जो लाइन ड्रॉ कर रखी है वो है मिसमी। देखिए जनजातियों के नाम पे इसका नाम पड़ा है, जनजातियों के नाम पे इसका नाम पड़ा है। और क्या कहा गया, शिवालिक श्रेणियां, शिवालिक श्रेणियों के पार्ट हैं। अरुणाचल प्रदेश में चार अलग अलग पहाड़ियों के नाम पे शिवालिक, शिवालिक श्रेणियां पाई जाती हैं और इन पहाड़ियों का नाम जनजाति, वहाँ की अरुणाचल प्रदेश में पाई जाने वाली जनजातियों के नाम पे रखा गया है। कौन कौन सी? मिसमी, अबोर, मीरी, डफला। इनका क्रम जैसे मैंने बनाया है वही क्रम है इनका, और जैसे जिस डायरेक्शन में मैंने बनाया है उसी डायरेक्शन में ये पाए जाते हैं। इन पहाड़ियों का नाम है। क्वेश्चन ऐसे राइज होता है, क्वेश्चन ऐसे राइज किया जाएगा, ऐसे पूछा जाएगा एग्जाम में कि मिसमी, अबोर, मीरी, डफला, इन जो पूर्वोत्तर की पहाड़ियां हैं इनको शिवालिक श्रेणी की, इनको उत्तर से दक्षिण या पूर्व से पश्चिम क्रम में क्रमबद्ध कीजिए। क्रमबद्ध करना, इनका क्रम याद रखना है। मिसमी, अबोर, मीरी, डफला। मैंने एरो मार्क कर दिया है। मिसमी इसे किसे बोल रहे हैं? अबोर, मीरी, डफला। मिसमी, अबोर, मीरी, डफला। चार बार पढ़ेंगे याद हो जाता है। मिसमी, अबोर, मीरी, डफला। मिसमी, अबोर, मीरी, डफला अरुणाचल प्रदेश की जनजातियां हैं और ये पहाड़ियां उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम कैसे पाई जा रही हैं, मैप में पूरा पूरा नोटेड है, ये दिमाग में रखेंगे। अरुणाचल प्रदेश का ये अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया है, ये जो मैप में आप देख रहे हैं ये अरुणाचल प्रदेश है। अरुणाचल प्रदेश को मैंने जूम कर दिया है, जूम करके समझाने की कोशिश की है, इसमें ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कि कैसे ये आसाम का अरुणाचल प्रदेश का बॉर्डर है। ऐसे शो हो रहा है हमारा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में मिसमी, अबोर, मीरी, डफला के नाम से शिवालिक श्रेणी को जाना जाता है। लघु हिमालय और बृहद हिमालय के बीच जो समतल सपाट मैदान अभी मैं बता रहा था, लघु हिमालय और बृहद हिमालय के बीच समतल सपाट मैदान, समतल सपाट मैदान को उत्तराखंड में, उत्तराखंड में जब पहुंचते हैं तो समतल सपाट मैदान जो होते हैं जहां घाटियां बन जा रही हैं, उनको दो नामों से जाना जाता है। कौन कौन से? दून और द्वार। दून और द्वार। तो दून, दून से बना देहरादून। भाई दून से, दून से क्या बना? दून से देहरादून, देहरादून। और द्वार से हरिद्वार।
ठीक है, द्वार से हरिद्वार बना। दून और द्वार के नाम से जाना जाता है, देहरादून और हरिद्वार। ठीक है, अब देखते हैं सिंधु नदी हमारी कहाँ से निकलती है, वो हमने देखा। ये ब्लू कलर में सिंधु नदी आप देख रहे हैं, यहाँ पे ब्लू कलर में सिंधु नदी विजिबल हो रही है। सिंधु नदी चेमा योंगजोंग ग्लेशियर से निकली, चेमा योंगजोंग ग्लेशियर से निकलकर आगे बढ़ी तो लद्दाख और झास्कर के बीच से होती हुई, मैं डार्क ब्लू कलर से ड्रॉ कर देता हूँ, लद्दाख और झास्कर के बीच से गुजरती हुई यहाँ पाकिस्तान में चली गई और उसकी श्योक नदी दाहिने की साइड से आके मिली, झास्कर को क्रॉस करती हुई लद्दाख, लद्दाख श्रेणी को क्रॉस करती हुई सिंधु नदी में आके मिल जाती है। अब ये सिंधु नदी यहाँ पे कट कर, यहाँ पे पाकिस्तान में एंटर करती है, यहाँ पे हिमालय को कट करती है। कहाँ कट कर रही है? हिमालय को यहाँ पे कट कर रही है भाई, ऐसे इस टाइप से कुछ निकल रही है। अब क्या हुआ इसमें कि जो सिंधु नदी, सिंधु नदी ने बृहद हिमालय की श्रेणी को कट किया, कट किया तो जैसे क्या होता है कि ठीक से समझ लेते हैं एक अगले पेज में। पहाड़ कुछ इस टाइप के होते हैं, यहां से नदियां निकलती हैं, हम सब जानते हैं नदियां इस टाइप से कुछ बहती हैं, पहाड़ से निकल रही हैं। नदियों का काम क्या होता है, अगर पहाड़ी एरिया में गुजरेंगी, पहाड़ से निकलेंगी तो इस पहाड़ को नदियां कट करती रहती हैं, कट करती रहती हैं। कट कर करके एक कंडीशन ऐसी आती है कि नदियां उस पहाड़ को इस कंडीशन में ला देती हैं, ऐसे। अभी क्या हुआ कि नदियां यहां से निकलना शुरू कर दी हैं, यहां से नदियों ने क्या किया, सम, पहाड़ को काट कर जब तक नदियां अपना समुद्र तल नहीं प्राप्त कर लेती हैं, नदियां अपना समुद्र तल जब तक नहीं प्राप्त कर लेती हैं तब तक पहाड़ को काट कर उस घाटी को, ये जो घाटी बनी यू आकार की, आई आकार की, इसे गहरा करती रहती हैं, इसे गहरा करती रहती हैं। तो ये घाटी, इसी को गार्ज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गार्ज। ये हुआ गार्ज। तो पूर्व पश्चिम की साइड में, पश्चिम की साइड में जहां हिमालय कट हुआ है सिंधु नदी से, तो कट हुआ वाला पोर्शन गार्ज कहा गया, और गार्ज को इसे बोलते हैं, सिंधु नदी ने कट किया इसलिए सिंधु गार्ज बोल देते हैं, सिंधु गार्ज। ठीक है, हिमालय ने, हिमालय का सिंधु गार्ज, और यही पश्चिम में कट हुआ। पश्चिम में किस नदी से कट हुआ? अब देखिए, पश्चिम में यहाँ ब्रह्मपुत्र नदी निकली, ब्रह्मपुत्र नदी निकली और ब्रह्मपुत्र नदी यहां से कट करती हुई आसाम में मिली। ध्यान से देखिएगा, जूम कर लेते हैं इसको।
ये बृहद हिमालय था, ये बृहद हिमालय है, हम सब देख रहे हैं ये बृहद हिमालय है, इसको थोड़ा मैं मोटा कर देता हूँ। ये बृहद हिमालय है और बृहद हिमालय को भी यहाँ से नदी एक निकलती हुई आई, ब्रह्मपुत्र नदी। ब्रह्मपुत्र नदी अरुणाचल प्रदेश में बृहद हिमालय को काट करके आसाम में इंटर की। ये ग्रीन वाला पोर्शन जो मैंने हाईलाइट कर रखा है ये आसाम है। आसाम में इंटर की। जब बृहद हिमालय को कट की तो बृहद हिमालय को कट करने पे जो पोर्शन बचा, जो पोर्शन बना, वो कहा गया दिहंग गार्ज। दिहंग क्यों बोला गया? दिहंग गार्ज, दिहंग यहां पे लिख देता हूं, दिहंग गार्ज बोला गया। दिहंग, दिहंग क्यों बोला गया? क्योंकि ब्रह्मपुत्र पुत्र नदी का, उधर तो सिंधु गार्ज बोल दिया गया, इधर दिहंग। अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नदी को दिहंग नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? अरुणाचल प्रदेश में दिहंग नाम से जाना जाता है ब्रह्मपुत्र नदी को। ठीक है, नदियों वाले चैप्टर में ब्रह्मपुत्र नदी के कई नाम हैं, अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग नामों से जाना जाता है, हम बाद में देखेंगे। ब्रह्मपुत्र नदी को दिहंग गार्ज, दिहंग गार्ज जो है बृहद हिमालय को काटकर बना। तो ये है दो गार्ज के निर्माण बनते हैं हमारे बृहद हिमालय में। बृहद हिमालय में पश्चिम की साइड में पश्चिमी मोड़ पर सिंधु गार्ज और पूर्वी मोड़ पर दिहंग गार्ज। पश्चिमी मोड़ बना सिंधु नदी से, और गार्ज कैसे बनते हैं? गार्ज मैंने बताया, ये घाटियां समुद्र तल को नदियां प्राप्त करने के लिए पहाड़ों को काटती रहती हैं और जब तक समुद्र तल को प्राप्त नहीं कर लेती हैं तब तक पहाड़ को काटती रहती हैं। और अगर यही मैदानी भाग में बहती है तो मैदानी भाग में गंगा नदी को आपने देखा है, गंगा नदी कहाँ कट करती है? गंगा नदी जमीन पे बहती हुई जमीन कट नहीं करती है। हाँ, उसमें बाढ़ आ जाए या हिलोरे मारने लगे, लहरें तेज हो जाएं तो कट करती है। पहाड़ों पे निकलती हुई वो भी कट, उसने भी कट किया। सिंधु नदी निकली, पहाड़ को कट की और तब तक कट करती रही। अभी भी इनका कटाव जारी है, घाटियां गार्ज अभी भी गहरे होते जा रहे हैं क्योंकि नदियां अभी भी समुद्र तल को प्राप्त कर रही हैं। जब तक उनका समुद्र तल मतलब लेवल नहीं मेंटेन हो जाएगा तब तक ये कट करती रहेंगी। ये खत्म होता है लघु हिमालय और शिवालिक श्रेणी के बारे में। ठीक है दोस्तों, कंप्लीट हुआ लघु हिमालय और शिवालिक श्रेणियां। अब हिमालय को अलग-अलग जगहों से अगले चैप्टर में हम पढ़ेंगे। नदियों के बीच से, मतलब वैज्ञानिक थे सिडनी बुराड, उन्होंने नदियों के नदियों के आधार पर हिमालय का विभाजन किया था, उसे हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे। ये अब तक के वीडियो में आपको कुछ अगर डाउट हुआ हो तो कमेंट सेक्शन में प्लीज़ क्वेश्चन राइज करें, मैं उनका अधिक से अधिक तक कमेंट्स का जवाब देने की कोशिश करूंगा। हाँ, क्वेश्चन किसका किस टाइप से पूछे जाते हैं भाई? डल झील किन पर्वतों के बीच है? तो डल झील किन पर्वतों के बीच है? डल झील हम बताएंगे कि डल झील हमारी कहाँ है, बृहद हिमालय और पीर पंजाल या लघु हिमालय के बीच में है। कश्मीर घाटी में पाई जाती है। कश्मीर घाटी में डल झील, बुलर झील, श्रीनगर, है ना, इस टाइप से प्रश्न पूछते हैं। बनिहाल दर्रा कहाँ है? बनिहाल दर्रा पीर पंजाल में है, मैंने बताया। बनिहाल दर्रा पीर पंजाल में है। पीर पंजाल कहाँ है? लघु हिमालय में है। और जवाहर सुरंग बनिहाल दर्रे में है। श्रीनगर कश्मीर में है, जम्मू जहां वैष्णो माता का ज-, वास-, वैष्णो माता की जगह है, वैष्णो माता से जम-, जम्मू कश्मीर जाने वाली सड़क जो है बनिहाल दर्रे से होकर जाती है श्रीनगर। तो जम्मू को श्री, जम्मू और श्रीनगर को मिलाने वाली बनिहाल दर्रे से होकर जाती है। मर्ग क्या है, इस टाइप से प्रश्न पूछ लेगा, मर्ग क्या है, या गार्ज क्या होता है। गार्ज कैनियन मैंने आपको समझा दिया, नदियां कट करती हैं पहाड़ को, गार्ज हो गया, कैनियन हो गया। आई आकार की घाटी भी को भी गार्ज कहते हैं। ठीक है, ये थी दोस्तों कुछ जानकारी। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया हुआ होगा। कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रश्न राइज हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा उनका जवाब देने के लिए। और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंचाएं। geography की सीरीज चल रही है, indian geography खत्म होगी, वर्ल्ड geography स्टार्ट करेंगे, बट कोई भी टॉपिक छोड़ना नहीं है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।